Biological Methods आज हम Biological Method को Malaria की Example के जरिए Study करेंगे Biological Method क्या है? Scientific Method जिसमें Biological Problems को Solve किया जाता है Biological Method कहलाता है यह उन एकदमाग पर मुश्तमिल होता है जो एक बाईलिजिस्ट एक बाईलोजिकल प्राप्लम को हल करने के लिए उठाता है बाईलोजिकल प्राप्लम दूसरी साइंसिस की तरह बाईलोजी में भी मजीद इल्म और अदादर शुमार अकटे होने के साथ नई अश्या डिस्कावर की जा रही है और पुराने नजरियात में या तो चेंजिस की जा रही है या इन्हें बेहतर नजरियात से बदला जा रहा है ये सारा काम उस्वर्थ होता है जब बाइलोजिस्ट किसी बाइलोजिकल प्रॉब्लम को पेचानते हैं और उसको सॉल्व करने के लिए काम करते हैं Solving a biological problem Biological problem को हल करने के लिए Biologist मंदर जाजल स्टेप से गुजरता है Recognition of biological problem या biological problem की पहचान करना Observations या मुशाहिदात करना Hypothesis formulation या hypothesis तश्कील देना Reductions बनाना Experimentation या तुजरबात करना Summarization of results या नतायच का खुलासा करना और Reporting the results Recognition of the biological problem Biologists उस्फ़क biological method को इक्तियार करते हैं जब इन्हें किसी biological problem का सामना होता है Biological problem से मुराद जानदारों से मुतालिक ऐसा सवाल है जो या तो शक्स या इदारा Biologist से पूछता है या Biologist के माइड में खुद बाखुद आता है Observations Biological problem को सॉल्फ करने के लिए Biologist अपने पुराने मुशाहिदात को दोराते हैं या नए बनाते हैं Observations के लिए देखने सुनने सुंगने चक्ने और चुने की पांच सेंजिस इस्तमाल की जाती हैं हम जानते हैं के Malaria पाकिस्तान समेथ दुनिया भर के मुमालिक में आम बिमारी है हम Biological Methods के स्टेप्स को तफसील से बियान करने के लिए Malaria को मिसाल के तोर पर लेंगे हम तरीख के पहलू से देखेंगे कि किस तरह मुख्लिब अज़वार में तिवी माहरीन Malaria को किस तरह देखते थे Observation 1 2000 साल पहले In ancient time तिवी माहरीन के मताबिक Malaria के फैनले की वज़ा Low Living Standards और मार्शी एरियास थी यानि मार्शी एरियास में खड़ा पानी हवा को जहरीला कर देता है और जब लोग इस गंदी हवा में सांस लेते हैं तो Malaria का शिकार हो जाते हैं Observation 2 Observation की मजीद क्लारिफिकेशन के लिए कुछ लोगों ने मार्शीस का खड़ा पानी पिया लेकिन वो Malaria में मुब्तला नहीं हुए Observation 3 17 से 20 सदी तक कौइनाइन का पोदा Malaria का वाहिद जरिया अलाश था एक में एक फ्रेंच आर्मी के तिभी माहिर जिसका नाम लिवरॉन था ने Malaria की वज़ा को तलाश करना शुरू किया उसने Malaria में मुब्तला एक पेशन के खून का नमूना लिया और उसका माइक्रोसकोप के जरिये मुशाहिदा किया उसने देखा कि उसके खून में कुछ चोटे जिन्दा जानदार वजूद थे लिवरॉन की दिर्याफ को दूसरे साइंस दानों ने रख कर दिया दो साल बाद इसी किसम के जानदार किसी दूसरे पेशन में भी पाए गए और तीन साल बाद भी इसी किसम के जानदारों का मुशाहिदा किया गया इन जानदारों को प्लाजमोडियम का नाम दिया गया Formulation of Hypothesis Biologist अपने और दूसरों के मुशाहिदात को दादर शुमार यानि डेटा की सूरत में तर्टीद देते हैं और एक ऐसा बियान बनाते हैं जो जेर इन बाज़िकल प्रॉब्लम का जवाब या solution साबित हो सकता हो मुशाहिदात की ये तेकीक तलफ वजाहत Hypothesis के लाती है Hypothesis को दुरूस माना जाता है और Deductions को Hypothesis के Logical नताईज कहा जाता है इस मकसद के लिए एक Hypothesis और उससे मतवक्का नताईज अक्स किये जाते हैं ये मतवक्का नताईज Deductions के लाते हैं इस केस में Deductions ये थी के अगर Plasmodium Malaria का सबब है तो तमाम अफराद जो Malaria में मुपतला हैं उनके ब्लेट में Plasmodium होना चाहिए Experiments Biological Method का सबसे एहम कदम तो जो बात करना है Hypothesis से अक्स की गई Deductions को टेस्ट से गुजारा जाता है और उससे Biologists मालूम करते हैं कि कौन से Hypothesis दुरूस्त हैं गरत Hypothesis रद कर दिये जाते हैं जबके दुरूस्त साबित होने वाले Hypothesis को कबोल कर लिया जाता है मिसाल के तोर पर Malaria में मुपतला सो अफराद के ब्लेट को माइक्रसकॉप के जरिए देखा गया इसी तरह सोच सिहत मन लोगों के खुन को भी माइक्रसकॉप के जरिए देखा गया Experiments के Results ने थाबित किया कि तमाम मलेरिया के मरीजों के ब्लेट में Plasmodium मजूद था लहाजा Results ने थाबित किया कि Plasmodium ही Malaria का सबब है नेक्स बाइयलोजिकल प्रॉब्लम ये थी के प्लाजमोडियम किस तरह इंसान के खून में आता है बाइलिजिस्ट के पास मंदजज जैन मुशाहिदात थे नमबर वन मलेरिया का तालुप मार्शिस के साथ है नमबर वन मार्शिस का पानी पीना मलेरिया का सबब नहीं इन मुशाहिदात से ये अक्स किया जा सकता है कि प्लाजमोडियम मार्शिस के पानी में मजूद नहीं होता लेकिन ये किसी कैरियर के जरिये मार्श वॉटर से आता है 1883 में एक फिजीशियन AFA किंग ने कुछ एहम मशाहिदात बताए जो ये थे के वो लोग जो बाहर सोते हैं मलेरिया में जल्ग मुप्तला हो जाते हैं उन लोगों की निस्बत जो अंदर सोते हैं इसी तरह वो अफराद जो आग के पास सोते हैं मलेरिया में मुप्तला नहीं होते इन मुशाहिदात की बन्याद पर किंग ने ये हाइपोतेसिस बताया के मच्छर प्लाजमोडियम को मुन्तिकिल करते हैं और मलेरिया के फिलाओ का सबब बनते हैं हाइपोतेसिस को मदे नज़र रखते हुए जो डिडक्षन बनाई गई वो दरूस थी और ये थी के अगर मच्छर मलेरिया के फिलाओ का सबब हैं तो प्लाजमोडियम मच्छरों में मुझूद होना चाहिए और मच्छर जो मलेरियम में मुप्तला मरीज को काड़ता है तो उसमें प्लाजमोडियम मुन्तिकिल हो जाता है। डिडक्शन्स को टेस्ट करने के लिए रॉनल्ड रोस जो एक आर्मी फिजीशन था इसने 1880 में इंडिया में बहुत से एहन तजूरबात किये। इसने मलेरिया में मुत्ला मरीज को एक मादा एनोफिल्स मच्छर से कटवाया। कुछ दिन बाद उसने इस मच्छर को मार दिया और उसने देखा कि मच्छर के मेदे में प्लाजमोडियम की तदाद बराबर बढ़ रही थी। रिजल्स आखिर में हाइपोथिस को डारेक्ट इनसानों पर तो जुर्बात के जरिये टेस्ट किया गया। 1898 में एक इटेलियन बायोजिस ने मलेरिया के मरीज को मादा एनोफिल्स मच्छर से कटवाया। और उस मच्छर को कुछ दिनों के लिए रख दिया। और फिर उस मच्छर से एक सिहतमन इनसान को कटवाया। कुल दिनों के बाद वो सिहतमन इनसान भी मलेरिया में मुट्ला हो गया। इससे ये साबित हुआ कि मच्छर प्लाजमोडियम को मुंतिकल करते हैं और मलेरिया के फिलाओं का सबब है।